Assalamualaikum guys मेरे नाम है रहान और guys finally आज किस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Oppo Reno 8 के बारे में वीडियो को छोड़ के नहीं जाना आज किस वीडियो में आप लोगों को Oppo Reno 8 सीरीज का डिजाइन दिखाने वाला हूँ अब ये Oppo Reno 8 होने वाला है या फिर 8 Pro होने वाला है ये तो अभी confirm नहीं है लेकिन Oppo की जानिब से Oppo Reno 8 सीरीज के एक स्मार्टफून का डिजाइन आउट हो चुका है अगर आप लोग वो डिजाइन देखना चाहते हैं कि भाई इसका डिजाइन कैसा है तो काइनली वीडियो को एंट तक जरूर से देखेगा और हाँ वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर कीजेगा लेकिन अगर आप लोग चैनल पे पहली दफ़ायो सब्सक्राइब करो बेल अकर बजाओ ओल करो ताकर जब भी मैं एक नया वीडियो अप्लोड करो उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाए सबसे पहले जैसा के दोस्तो रिसेंटली आप लोगों ने देखा के बई ओपो रेनो 7 सिरीज को चाइना की मार्केट में लौच किया गया बेसिकली ओपो रेनो 7 सिरीज के तीन स्मार्टफन चाइना की मार्केट में लौच किया गए है OPPO Reno7 SE, OPPO Reno7 and 7 Pro Unfortunately OPPO Reno7 series जो है वो ना तो अभी तक पाकिस्तानी मार्कर में आई है और ना ही अभी तक इंडियन मार्कर में लौच की गई है लेकिन अभी ये न्यूज आ रहे हैं के भई OPPO ने OPPO Reno8 series का design भी out कर दिया है अभी ये तो confirm नहीं है के भई ये OPPO Reno8 होने वाला है या फिर 8 Pro होने वाला है लेकिन OPPO Reno8 series के एक smartphone का design आउट हो चुका है आप लोगों ने देखा ये design आप लोगों कैसा लगा है Let me know in the comment section अब यहां पर जो न्यूज आ रही हैं उसके मताबिक ये कहा जा रहे है कि इस year के अंदर OPPO Reno7 series की दो series लौँच की जाएगी यानि के OPPO Reno7 series भी लौँच की जाएगी पाकिसानी मार्किट में इसी साल के अंदर और OPPO Reno8 series भी इसी साल के अंद तक हमें देखने को मिल जाएगी अब गईस बात करते हैं इस smartphone के कुछ design के बारे में design काफी ज़रा प्यारा है और personally smartphone का back design मुझे काफी ज़रा पसंदा है Basically smartphone के तीन colors आते हैं और तीनों के तीनों colors काफी ज़रा प्यारा है और एक premium look provide कर रहे हैं और मुझे ऐसा लगता है कि इन तीनों smartphone की back गिलास की होने वाली है लेकिन यहां पर जो camera module का design है उसको copy किया गया है जैसा के हमें टेक्नो spark 8 pro में design देखने को मिला वैसा ही design हमें camera module का smartphone की back पर देखने को मिल रहा है खिर camera module का design तो टेक्नो spark 8 pro जैसा है और यहां पर जो camera's की implementation की गई है वो भी उस style में की गई है जैसा के हमें टेक्नो spark 8 pro में देखने को मिली है यहां पर main sensor जो है वो confirm किया जा रहा है 64 megawizzle का बाकी दो sensor जो है वो अभी तक unspecified है confirm नहीं है specification इस smartphone की बाहर नहीं आई लेकिन अपने experience के थूरू बता रहा हूँ कि भाई यह यह specification हो सकती है confirm नहीं है expected बता रहा हूँ खिर यहीं पर अगर मैं display की बात करूँ तो यहां पर display वैसा ही provide किया जाएगा जैसा कि आपको OPPO Reno7 series या फिर OPPO Reno6 series में देखने को मिला है यानि के left corner के top के पर punch hole देखने को मिलेगा emulate display होगा साथ में 90 Hz या फिर 120 Hz से refresh rate देखने को मिल जाएगा बाकी अगर मैं chipset की बात करूँ तो chipset के बारे में कोई भी confirmation नहीं है जैसे ही smartphone की कोई भी specification बाहर आती है तो मैं आप लोगों को लाजमी से वीडियो provide करूँगा अब काफ़ दर लोग जो है वो इस वीडियो के नीचे comment करेंगे ये OPPO Reno8 series पाकिसानी मार्केट में कब तक आएगी भाई अभी तक OPPO Reno7 series पाकिसानी मार्केट में नहीं आई मार्च तक expected है कि OPPO Reno7 series पाकिसानी मार्केट में आएगी और फिर 5-6 मंत के बाद OPPO Reno8 series पाकिसानी मार्केट में आएगी डिजाइन लीग हुआ है इसी वैसे मैंने इसके ओपर वीडियो बनाई है सो उमीद करता हूँ गाई आज की वीडियो आपको काफ़ ज़रा पसान दाई ही होगी अगर पसान देए तो वीडियो को लाइक कर दें शेयर कर दें और चैनल पर नहीं तो सबस्क्राइब करें मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो में तब तक कलिए भाई को इचाज़त दीजे अल्ला हाफीज